दोस्तों ये तो आप सभी जानते हैं कि बॉलिवुट के दमंग खान सल्मान खान इस वक्त अपनी फिल्म टाइगर 3 की शूटिंग में काफी बिजी है मुंबई एरपॉर्ट पर सबसे पहले उन्हें स्पॉर्ट किया गया था जहां पर एक सीएसेफ के ओफिसर ने उन्हें रोका और जिसके बाद उनकी वीडियो काफी वाइरल होने लगी इस वक्त रोशिया में है सल्मान खान अपनी पूरी टीन के साथ और वहाँ पर टाइगर 3 की शूटिंग कर रहे है लेकिन जैसे ही रोशिया पहुँचे है सल्मान खान उनका नया लुग भी सामने आ गया है टाइगर 3 से इस बीच रोशिया में उनके फांस ने उनको घिर लिया और काफी देर तक उनसे बाचित करने की कोशिश की हाला कि सल्मान खान को घिरने की पीछे की वज़ा तो सब जानते ही है क्योंकि सल्मान खान सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं बलकि पूरी दुनिया में लोगों की पहली पसंद है जिया दोस्तों दबंग खान के फांस इंडिया में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में है यही वजा है जब रश्या में लोगों ने उन्हें ट्राइगर 3 की शूटिंग करते देखा तो लोगों ने आसपास आकर उन्हें घेर लिया और उनसे बात तक करने की कोशिश की आप सोशल मीडिया पर सल्मान खान का जो वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो रूस में ट्राइगर 3 के सेट पर नजर आ रहे है सल्मान खान इस वीडियो में रेड टी-शेट और कैप लगा ही नजर आ रहे है उनके इस वीडियो को किसी फान ने शूट किया जिसकी जानकार इंस्ट्राग्राम पर दी गई है जी हाँ दोस्तों काफी स्वाग देखने को मिल रहा है सलमान खान का वो भी रूस की सड़कों पर क्योंकि काफी हांसम नज़र आ रहे हैं सलमान खान और उनका ये अंदाज उनके फांस को काफी पसंदा रहा है अब जब अपने फेवरेट डाक्टर को कोई अपने आखों के सामने देखेगा तो भला वो एक्साइटिट क्यों ना हो यहीं वज़ा है कि एक फांस ने ये वीडियो शूट किया और उसको जल्दी से सोशल मीडिया पर वायरिल कर दिया